Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद पैटर्न की फर्स्ट रो फ्रंट साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा हमने उल्टा बुन लेना है, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदे हम सीधे बुन लेंगे। और लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए एक फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए फ्रंट साइड से जो फंदा उल्टा आया है वो बैक साइड से सीधा आएगा। फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने उल्टे बुनने, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा आ जाएगा और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। ये देखिए ये बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए स्टार्टिंग में हमने एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुन लेना है और लास्ट में भी हमने एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बुन लेना। और जो सेंटर के फंदे हैं इनमें हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए धागा पीछे करेंगे और देखिए जो सेंटर में हमारे फंदे हैं इनको हम डबल रोल करके बुन लेंगे इस तरीके से। ये देखिए।
ये देखिए जो फंदे हमने सीधे बुने थे इनमें हमारा पैटर्न आया और लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा ऐसे उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हमारा सीधा आ जाएगा, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदों को सिंगल करना है, एक दो तीन, इन तीन फंदों को सिंगल करेंगे और फिर ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, धागा पीछे ही रहेगा। और देखिए इन तीन फंदों को हमें एक साथ बुनना है, तो ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और इनसे हम तीन फंदे बना लेने। एक हो गया, धागा अपनी साइड करेंगे, ऐसे इन तीन फंदों को बुनेंगे, ये दो, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर इन तीन फंदों को बुन लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए, फिर धागा पीछे ही रहेगा। अब नेक्स्ट हमें यही प्रोसेस रिपीट करना है। तीन फंदों को ऐसे सिंगल करेंगे, ये देखिए, फिर इन तीन फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे, फिर सीधी साइड से हमने ऐसे सिलाई डालनी है और इनसे तीन फंदे बना लेने। तो एक धागा अपनी साइड, ऐसे फिर फंदों को बुनेंगे तो दो, फिर धागा पीछे करेंगे और इन तीनों फंदों को एक बार और बुनेंगे तो ये तीन फंदे बन जाएंगे। ये देखिए, फिर धागा पीछे ही रहेगा। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदों को सिंगल करेंगे, एक दो तीन, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे। एक धागा अपनी साइड करेंगे, इन तीन फंदों को बुनेंगे, दो धागा पीछे करेंगे, फिर इन तीन फंदों को बुनेंगे, तीन, धागा अपनी साइड करेंगे, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और फिर इनसे तीन फंदे बना लेंगे। धागा पीछे ही रहेगा, एक धागा अपनी साइड, फिर इन तीन फंदों को बुनेंगे, दो, फिर धागा पीछे, इन तीन फंदों को बुनेंगे, फिर तीन। ये देखिए धागा पीछे ही रहेगा, एक फंदा सीधा आ जाएगा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे सीधे आ जाएंगे।
ये देखिए, जिन फंदों में पैटर्न आया था ये फंदे सीधे आ गए। धागा अपनी साइड, लास्ट का एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। बैक साइड से देखिए जो हमारी सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बनके देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.